आपने यह कहा कि नेता लोग लूट खसोट ना करें तो ये देश स्वर्ग बन जाएगा, तो कक्का पहले देश के लोगों से पूछ तो लो कि वो स्वर्गवासी होना चाहते हैं या नहीं? जब घडियापन का राज हो, तो श्रेष्ठता के स्वप्न देखना राजद्रोह है, सफाई पसंद देश के नागरिकों का सफाई पसंद होने का इससे बड़ा क्या प्रमाण होगा, कि वे जूट तक साफ साफ बोलते हैं? प्यार घड़ना का रूप भले ही ले ले, उसे मैत्री में परिवर्तित करना असंभव होगा, लगता है मैं बुढ़ा हो रहा हूँ, मुझे अपना बच्पन याद आ रहा है, प्यार किसी और की चुनौती से नहीं, अपनी ही अस्मिता, अभिमान की चुनौती से उपजता है, इस देश में आपको हर आदमी यही कहता मिलेगा कि दो दिन के लिए हमें पावर दी जाए, हम सब ठीक कर देंगे, जो भी देता है, उपर वाला ही देता है, इसलिए ही उपर वाली आमदानी कही जाती है, लाठी चलाई नहीं जाती असली पॉलिटिक्स में, उठा खुद स्तीफा देकर बिल में खुज जाए, उमिका की ही हम आप खा रहे हैं, आगे तो किताब कोरी है, इस देश में कोई इतना अमीर नहीं कि फ्री फंड के माल को मना कर दे, प्यार होता है तो पहली ही नजर में पूरी तरह हो जाता है, दूसरी नजर में तो आलोचना हो सकती है, पुनरविचार हो सकता है, जिन्दगी की घास खोदने में जुटे हुए हम, जब कभी चौक कर घास, घाम और खुर्पा तीनों भुला देते हैं, तब ही प्यार का जन्म होता है, या यों कहना चाहिए कि वह प्यार ही है जो हमें चौका कर बाध्य करता है, कि घड दो घड़ी घास, घाम और खुर्पा भूल जाएं, इसी का नाम राजनीती है कि हर अच्छी चीज के लिए कहो हमारी वजह से हो रही है, और हर बुरी चीज के लिए कहो यह हमारे बसकी नहीं है, या हमारे सत्ता में नहोने की वजह से हो रही है, राजनीती में दो ही और दूसरा सदा बाहर दोस्तों आपको ये महान विचार पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करें अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें हमें खुशी होगी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आपका